Hello traders, welcome back to my channel. और आज इस वीडियो पे हम लोग बात करने वाले दो चीज़ों के ऊपर। सबसे पहला है आईपीओ, दूसरा है जो है हमारा टेलीग्राम चैनल के बारे में। तो सबसे पहले अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट करो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को लाइक कर दो। तो चलिए जो है आईपीओ के बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। तो आईपीओ जो है वो उसका नाम है डीसीएक्स सिस्टम लिमिटेड, ठीक है। यहाँ पे आपका ऑलरेडी ये ओपन हो चुका है आईपीओ के लिए, आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। ये थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से, जो कि आज है डेट, दो नवंबर तक ये आपका ओपन रहेगा। इशू साइज जो है आप देख सकते हो five twenty five point three eight crore है। क्वांटिटी आपको यहाँ पे 72 मिलेगा और इसका प्राइस रेंज जो होने वाला है या प्राइस बैंड कह लीजिए जो इसका होने वाला है वो 197 से 207 तक का होने वाला है। मिनिमम बिड अमाउंट आपका यहाँ पे दिखा रहा है 14,144 रुपीज़, ठीक है। अब थोड़ा इस जो है आईपीओ के बारे में थोड़ा सा डिटेल्स जान लेते हैं। तो डिटेल्स के लिए मैं आपको लेके चलूँगा ये वेबसाइट पे और ये इस वेबसाइट का लिंक जो है आपको मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा या फिर कमेंट सेक्शन पे दे दूंगा। आप इस वेबसाइट को विजिट करके जो है खुद भी डिटेल्स सारी चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे पहली बार जो है यहाँ पे डीसीएक्स का जो भी इंट्रोडक्शन है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। ये एक लीडिंग इंडियन प्लेयर है जो मैन्युफैक्चरिंग करता है in electronic subsystem and cable harnesses और इसका ऑपरेशन जो है शुरू हुआ था 2011 पे और ये अभी भी चल रहा है। आप यहाँ पे सारे डिटेल्स यहाँ पे देख सकते हो, कहाँ पे कहाँ पे इनका जो है सिस्टम के साथ कनेक्टेड है, कौन से पब्लिक सेक्टर को कितना सर्विस प्रोवाइड करते हैं, प्राइवेट कंपनीज को कितना वगैरह, सब कुछ यहाँ पे डिटेल्स ही मिल जाएगा। हम लोग डायरेक्टली आते हैं कंपनी का फाइनेंशियल्स पे। आप देख सकते हो ये जो है 2021 और ये जो है जून का 21, आप देख सकते हो total assets, revenue, profit after tax और इनका टोटल बोरोइंग्स जो है धीरे धीरे कम होते आ रहा है और इनका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी आप देख सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको मैं बता देना चाहता हूँ, जैसे कि ये आपका जो Opening डेट वगैरह है, आपको मैंने जैसे स्टार्टिंग में बताया थर्टी फर्स्ट अक्टूबर जो कि आज है, क्लोजिंग डेट अगेन दो नवंबर तक ये है। और उसके बाद जो है आज ये दस बजे से खुला है और मैं आपको टाइम भी बता देना चाहता हूँ, नवंबर दो तारीख पाँच बजे तक शाम के ये ओपन रहेगा। आप चाहें तो इसको अप्लाई कर सकते हैं, नहीं है तो नहीं कर सकते, कोई दिक्कत का बात नहीं। इसको हम इस मैटर पे हम लोग लास्ट पे बात करेंगे जब ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ जो है डिस्कस कर लूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे बेसिस ऑफ अलॉटमेंट जो है, यहाँ पे अलॉटमेंट हमको मिलेगा सेवेंथ ऑफ नवंबर को और आपको अगर नहीं मिलता है तो वहाँ पे आपको रिफंड मिल जाएगा नाइन्थ नवंबर को। तो मैंने भी पहले बार एक ट्राई किया था आईपीओ, तो नहीं लगा, बट लकीली अच्छा हुआ नहीं लगा।
और इसका बाद जो आईपीओ आपको अलर्ट हो जाने के बाद ये टेंथ नवंबर को ये आपका जो डीमैट अकाउंट है वहाँ पे आपका जो है ये शेयर्स को दे दिया जाएगा, मतलब क्रेडिट किया जाएगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हो, अगर आप इस अप्लाई करोगे तो आपके जो है यहाँ पे पोर्टफोलियो सेक्शन के होल्डिंग सेक्शन पे आएगा, ठीक है। यहाँ पे आएगा पोर्टफोलियो वैल्यू, आपने जो भी चीज़ यहाँ पे आपको यहाँ पे DCX का आपको नज़र आएगा, ठीक है। और यहाँ पे लिस्टिंग डेट जो है ये नवंबर 11 को ही जो है चार्ट पे देखने को लगेगा कि क्या इसका जो प्राइस है उसके हिसाब से कहाँ प्राइस ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है। तो इनिशियली जो जब आईपीओ लॉन्च हुआ था सारी आईपीओ, तब तो आईपीओ का क्रेज चल रहा था, सबको आईपीओ अप्लाई करना था। बट मैं अभी सजेस्ट करूँगा कि मार्केट थोड़ा सा अभी देखिए, आज इसको मैं आपको चार्ट पे ही लेके चलता हूँ। हम लोग डायरेक्टली चलते हैं निफ्टी पे, और निफ्टी पे मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ इंडेक्स। निफ्टी फिफ्टी में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए किस तरीके का गैप अप ओपन होके प्राइस को ऊपर लिया गया है। यहाँ पे देखिए प्राइस को गैप अप किया गया, फिर उसके बाद नीचे, फिर गैप अप, फिर नीचे, यहाँ पे फिर गैप अप, फिर ऊपर। तो ये जो गैप बनाते जा रहा है तो कहीं ना कहीं बहुत हैवी वाला जो है कनेक्शन हमें देखने को मिलेगा अभी आने वाले टाइम पे। तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इसको थोड़ा सा इग्नोर करके ही चले, क्योंकि मैं ज़्यादातर आईपीओ को मैं पर्सनली फॉलो नहीं करता, क्योंकि अगर आपके पास ज़्यादा पैसा है तो आप इसको फॉलो कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर आप बिल्कुल भी पैसा नहीं है और आप सोच रहे हो कि मैं आईपीओ से पैसा कमाऊँ, तो ये रिस्क लेने का गलती मत कीजिएगा। तो अभी आप देख पा रहे हो कि आज जैसे मार्केट जो है यहाँ पे थोड़ा सा साइडवेज गया, उसके बाद हमें लास्ट में एक मूवमेंट देखने को मिला। तो इस तरीके का जो है अभी मार्केट प्रेडिक्ट करना मुश्किल है कि कहाँ तक अप जाएगा, कहाँ तक डाउन जाएगा। आप अगर इसको अप्लाई करना कर, कर सकते हो, पूरा डिटेल्स आप इसको पढ़ लो एक बार कि क्या है क्या नहीं है, आपको इसमें क्या अच्छा दिख रहा है क्या अच्छा नहीं दिख रहा है, उस हिसाब से अपना ये फाइनल डिसीजन लीजिए, उसके बाद आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए अब आते हैं टेलीग्राम चैनल पे, और ये टेलीग्राम चैनल पे आज बहुत सारी मतलब हुआ चीज़ें। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने गुड मॉर्निंग विश किया सब लोगों को। उसके बाद जो है हम लोग का एंट्री मिला था क्रोमटोन पे। यहाँ पे आप देख पा रहे हो ट्रिगर्ड लिखा हुआ है, और मैं इस पर जैसे ही क्लिक करूँगा तो ये क्रोमटोन पे आप देख पा रहे हो ये मैंने एंट्री डाला हुआ था। तो यहाँ पे भी मैं आपको जो है लेके चलता हूँ स्टॉक पे। तो ये देखिए हम लोग अभी स्टॉक पे आ चुके हैं, और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि 351.25 के आसपास मेरा कहीं एंट्री बन रहा है। तो यहाँ पे मैं एक बार एंट्री मार्क कर देता हूँ और कोऑर्डिनेट्स भी डाल देता हूँ 351.25।
ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आज मार्केट ओपन हुआ, यहाँ पे आसपास मार्केट ओपन हुआ 355 के आसपास, प्राइस तुरंत नीचे गया, हमारा एंट्री मिला। और ये मैंने बहुत पहले से ऑर्डर लगा के रखा था। अगर आप इस कमेंट सेक्शन पे क्लिक करोगे तो आप देख पाओगे कि ये देखिए, ये जो है क्रॉम्पटन का मैंने 351, ये जो है जीटीडी का आइकॉन है, आप अगर आपको पता होगा ज़ीरोधा यूज़र है तो, तो 351.25 पे एग्जैक्टली मेरा यहाँ पे जो है बाय हो गया था। और मैंने यहाँ पे भी आपको सेम चीज़ ही एक्सप्लेन करके दिया था कि 351.25 पे एंट्री लेना है और स्टॉप लॉस जो है आपका यहाँ पे होना चाहिए 342 के आसपास। और यहाँ पे सबसे पहला टारगेट जो है यहाँ पे हमें हिट हुआ है, यहाँ पे मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। जैसे कि यहाँ पे मैं इसको 360.50, ये देखिए, ये हम लोग का पहला टारगेट आज हिट हो गया। तो देखिए जैसे ही प्राइस ओपन हुआ 350, देखिए ये एंट्री और जो स्टॉप लॉस और टारगेट का खेल है ना, यही अगर आप अच्छे से समझ जाओगे तो बहुत अच्छा प्रॉफिट करने लगोगे। तो क्रॉम्पटन का देखिए यहाँ पे परफेक्टली हमें एंट्री मिला, डॉट एंट्री, और ये आज जो है पूरा कंटिन्यूसली मार्केट ऊपर, यानी कि ये जो स्टॉक है कंटिन्यूसली ऊपर जाते गया बिना कोई स्टॉप लिए हुए। तो काफ़ी अच्छा ट्रेड था क्रॉम्पटन का, और काफ़ी लोग इसको मिस भी कर लिए थे, पता नहीं क्यों। मत मैंने तो बहुत पहले यहाँ पे आप देख पा रहे हो अक्टूबर 29 को ही एनालिसिस डाल दिया था कि क्रॉम्पटन अगर आप यहाँ पे एंट्री करोगे तो आपको या वो पहले पे पहले से ही ऑर्डर डाल के रखना है। पता नहीं फिर भी लोग क्यों मिस किए इसको, अभी क्या बोलें। कुछ लोग यहाँ पे 360 के आसपास एंट्री ले रहे थे। देखिए मैं हमेशा कहता हूँ जो मैं यहाँ पे लिखता हूँ उसी के ऊपर आपको एंट्री लेना है, बाकी जो है अगर आपसे एंट्री मिस हो जाता है उसको भूल जाइए, बाकी दूसरा ट्रेड देखिए, ठीक है। तो सबसे पहला क्रॉम्पटन हमें ट्रेड मिला। उसके बाद मैंने कल ही वीडियो में आपको मैं बताया था कि हम लोग मास्टेक, एशियन पेंट और बलराम चीन, ठीक है, तो वो स्टॉक को होल्ड करके रखना था। 3030 मैंने स्टॉप लॉस प्रॉपर आपको यूट्यूब में वीडियो में बताया था कि 3030 स्टॉप लॉस डालना है और एशियन पेंट पे आपको यहाँ पे वेट करना है। कल भी हमने ये चीज़ के बारे में डिस्कस किया था। तो यहाँ पे एक बार हम लोग स्टॉक पे चले जाते हैं एशियन पेंट पे। एशियन पेंट पे देखिए यहाँ पे 3044.40 पे एंट्री था, आप जैसे कि देख पा रहे हो यहाँ पे एंट्री 3030 मैंने स्टॉप लॉस को ट्रेल करवाया था। उसके बाद मूव देखिए किस तरीके का मूव हमें यहाँ पे देखने को मिला है। तो अगर मैं यहाँ पे एक बार मार्क करूँ तो ये देखिए किस तरीके का मूव हमें देखने को मिला। 2.28% का मूव हमें देखने को मिला, 68 पॉइंट्स हमें यहाँ पे मिला। टारगेट भी था 3069, अभी 3094।
दोनों टारगेट को प्रॉपरली हिट किया है। और मेरा जो तीसरा टारगेट है वो आप देख पा रहे हो थ्री वन टू ज़ीरो, जो कि बिल्कुल ही करीब है तीसरा टारगेट पे। तो मैं आपको क्या कहा था कि इसको होल्ड करके रखिए, ये बहुत अच्छा जाने वाला है। तो एशियन पेंट भी हम, हमको बहुत अच्छा जो है टारगेट यहाँ पे देखने को मिला। नेक्स्ट स्टॉक चलते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ बातें की हैं, यहाँ पे आप देख पा रहे हो, वीडियो को पॉज करके भी इसको रीड कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो कि जो हम लोग का बलराम चीन है, जो कि मैंने बहुत पहले से यानी कि कह सकते हैं फ्राइडे से आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूँ बलराम चीन के बारे में। आज देखिए हम लोग को ये बलराम चीन काफ़ी मतलब कह सकते हैं रैंक थ्री में हमें देखने को मिला। ये आज का डेट है, ये मैंने स्क्रीनशॉट लिया हुआ था। तो फिर से ये एक अलग सा कॉन्फिडेंस फील होता है कि आपका सिलेक्टेड हुआ स्टॉक रैंक पे आता है, इतने सारे स्टॉक्स है, तो ये एक अच्छा फील होता है। क्रोमटन का तो ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था। एशियन पेंट भी काफ़ी अच्छा जा रहा था, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको टारगेट वन का तक पूरा ट्रेल करने में बोला था, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो, अब तो घर टारगेट वन लेके जाएंगे भाई, कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि मैं पूरा मार्केट में आपको अपडेट देता हूँ। और साथ ही साथ आप यहाँ पे देखोगे एशियन पेंट जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फिफ्टींथ रैंक पे, बट हालांकि ये और भी जो है हमें ऊपर देखने को मिला है। आप ये देखिए यहाँ पे हमें जो है एशियन पेंट एकदम रैंक पे नज़र होते हुए दिख रहा है। तो हो सकता है कल यहाँ पे और मूवमेंट हमें देखने को मिले और हमारा टारगेट थ्री भी हिट हो जाए। तो इस तरीके का जब आपका एनालिसिस कॉन्फिडेंस आता है तो और आपको लगने लगता है कि आपका सिलेक्टेड स्टॉक अगर रैंक पे आता है तो कहीं ना कहीं आपका एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा है। तो इसी के साथ जो है यहाँ पे हम लोगों ने एशियन पेंट पे भी ट्रेड लिया हुआ था। और बाकी आज एक हमारे क्लाइंट हैं वो हमें मैसेज किए तो वो काफ़ी खुश हो गए। ये जो है उन्होंने मुझे स्क्रीनशॉट शेयर किया था। तो इन्होंने जो है क्रोमटोन पे आठ क्वांटिटी लिया था, एट क्वांटिटी, और एट क्वांटिटी में एट्टी फोर रुपीज़ का उन्होंने जो है मतलब प्रॉफिट किया और अभी भी होल्ड किए हैं। बेसिकली ये बहुत बिगिनर है, ट्रेड कर रहे हैं, सीख रहे हैं अभी मार्केट पे कैसे क्या करना चाहिए। बट इन्होंने जब देखा कि भाई इक्विटी में भी अच्छा पैसा मतलब पैसा बन सकता है अगर आप अच्छे से डिसिप्लिन फॉलो करोगे तो, तो उन्होंने भी यही चीज़ कहा कि देखिए अगर आपने जो है क्वांटिटी पे ज़्यादा फोकस किया रहता है और आपका रिस्क मैनेजमेंट पे भी, तो ये देखिए अभी अगर यहाँ पे आठ के जगह यहाँ पे एटी होता तो डेफिनेटली ये आठ सौ चालीस प्रॉफिट होता है ना। तो इस तरीके का जो है रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करना चाहिए। तो डेफिनेटली देखिए यहाँ पे जो इन्होंने भी सेम जो है प्रॉपर रूल फॉलो किया है, three fifty one point two five पे एंट्री लिया था और यहाँ पे आप देख पा रहे हो अभी प्राइस थ्री सिक्सटी वन। इक्विटी में टेन पॉइंट्स का जो पॉइंट होता है, लोग क्या करते हैं आपने देखा होगा, आपने अगर ट्राई किया होगा किसी और टेलीग्राम चैनल पे, तो वो दो तीन रुपये मूव करते ही उनका जो है कुछ अलग सा सीन हो जाता है, वो उनका टारगेट हिट हो जाता है। बट नहीं, मैं प्रॉपर आपको लाइव मार्केट में गाइड करता हूँ। यहाँ पे आपको वो बताता हूँ कि भाई कहाँ पे जा सकता है, कहाँ तक नहीं। इस तरीके का जो अगर मूवमेंट कैप्चर करना हो ना तो यार हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। यहाँ पे आपको डीमैट अकाउंट ओपन करना होगा, हमारे अंडर पे लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहाँ से भी आप इसको ओपन अकाउंट कर सकते हैं और हमारे ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो अकाउंट ओपनिंग होने के बाद आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो, हम आपके ईमेल में सारी डिटेल्स जो है सेंड कर देंगे। ठीक है, तो या, या ये जो है आज का अपडेट था। तो वीडियो अगर अच्छा लगा होगा डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Good bye, take care.